आज की इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग class 7th का english radiance chapter 7 Japan the land of rising sun को पढ़ने वाले। इसका Question आंसर हम लोग करेंगे। english टू हिंदी मीनिंग जो है इसका हम लोग पिछले वीडियो क्लास में पढ़ चुके हैं। आप लोग english का प्लेलिस्ट जाकर जरूर चेक कीजिए, आपको उसमें ये वीडियो जरूर मिलेगा। तो चलिए हम लोग Question आंसर की तरफ बढ़ते हैं। B point one, think and tell, मतलब सोचो और बताओ। Answer the following questions in a word और फ्रेज। ठीक है, शब्दों के समूह को फ्रेज कहा जाता है। ठीक है, वर्ड मीन शब्द, तो फॉलोइंग मीन्स निम्नलिखित, यानी यहाँ पे जो लिखे हुए हैं। तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर आप एक शब्द में या शब्दों के समूह में दीजिए। पहला Question है बच्चों, which country is called the land of the rising sun. पिछली वीडियो क्लास में पढ़ चुके हैं कि japan को, japan देश को लैंड ऑफ राइजिंग सन, उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है। ठीक है, पहला Question, तो पहले Question का ये आंसर है। ठीक है बच्चों, मैंने Question नहीं लिखा है, सिर्फ मैंने आंसर लिखा है। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं बी पॉइंट वन पॉइंट वन, ठीक है, बी पॉइंट वन पॉइंट वन, इसका पहला, दूसरा, ठीक है, और इधर दिया हुआ है तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां उत्तर। तो सबसे पहले हम लोग पहले प्रश्न का which country is called the land of the rising sun, इसका english में आंसर क्या होगा? Japan is called the land of rising sun. Japan को उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है। ये आंसर नंबर वन। ठीक है, अब है Question 2, what adds to Japan beauty. इसका प्रश्न का जो मीनिंग है ये है कि japan की सुंदरता में क्या ऐड होता है, क्या जुड़-, जुड़ने से उसकी सुंदरता और बढ़ जाती है। ठीक है, तो japan की सुंदरता किस चीज से बढ़ जाती है, यहाँ ऐड का मतलब बढ़ना होता है, तो japan की सुंदरता किस चीज से बढ़ जाती है, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग, the snow clad high mountains. ठीक है, the snow clad high mountains adds to Japan beauty. ठीक है, यहाँ पे देखिए स्नो क्लैड का मीनिंग हम लोग पिछली वीडियो क्लास में पढ़ चुके थे, कवर्ड विद स्नो, यानी बर्फ से ढके हुए। स्नो क्लैड का मतलब होता है हिंदी में बर्फ से ढके हुए। तो जो माउंटेन होते हैं, यानी कि जो पहाड़ होते हैं बच्चों, जो पहाड़ होते हैं वहां, वह बर्फ से ढके होते हैं, जो ऐड करता है जापान ब्यूटी, जो japan की देश की सुंदरता को और बढ़ा देता है। तो ये सेकंड Question का ये आंसर हुआ। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर।
थर्ड Question है which what is the chief food of the Japanese. Chief का अर्थ होता है मुख्य, ठीक है। तो पूछ रहा है Question में कि जो जापानीज होते हैं, जापानीज किसे कहते हैं? जापान के लोगों को जापानीज कहते हैं। तो जापानीज का जो है मुख्य खाना क्या है? तो जापानीज का मुख्य खाना क्या है? तो आंसर क्या होगा बच्चों? राइस एंड फिश। आंसर होगा हमारा राइस एंड फिश, चावल और मछली। ठीक है, तो हमारा चौथा Question है, fourth question, what is the feast of dolls. ठीक है, देखिए बच्चों पिछले वीडियो क्लास में मैंने फीस्ट का मीनिंग बताया था, इसका मीनिंग होता है फीस्ट का दावत। ठीक है, तो ये कह रहा है कि जो दावत होती है गुड़िया की वो किसे कहा जाता है, वह क्या है, what means क्या। तो जो दावत है गुड़िया की या जो फीस्ट ऑफ डॉल्स है वह क्या है, चौथा नंबर आंसर। ठीक है, तो फोर्थ आंसर जो है हमें कम से कम शब्दों में उत्तर देना है। ठीक है, तो आंसर फोर होगा प्लेइंग विथ डॉल्स। ठीक है, तो फीस्ट ऑफ डॉल्स क्या है बच्चों? प्लेइंग विथ डॉल्स यानी गुड़ियों के साथ खेलना, इसका यह आंसर होगा। फिफ्थ Question है बच्चों, what is the feast of the carp. ठीक है, कार्प भी मैंने बताया था कि एक स्ट्रॉन्ग और ब्रेव मछली को कार्प कहा जाता है, बहुत ही बहादुर और ताकतवर मछली को कार्प कहते हैं। तो कह रहा है कि फीस्ट ऑफ द कार्प क्या है, यानी ये जो कार्प जो है मछलियों की जो दावत है ये क्या है, फीस्ट ऑफ द कार्प क्या है। तो इसका आंसर लिखेंगे बच्चों, flying a kite which looks like a fish. ठीक है, flying a kite which looks like a fish, जो दावत होती है फीस्ट ऑफ द कार्प, जो कार्प की जो दावत होती है वह लड़कों के लिए होती है और लड़के क्या करते हैं, वह पतंग को उड़ाते हैं, फ्लाइंग अ काइट, पतंग को उड़ाते हैं, which looks like a fish, जो मछली के आकार का होता है, यानी जो पतंग होती है वह मछली के आकार की होती है जो लड़के उसे उड़ाते हैं। ठीक है, आंसर फाइव। आंसर सिक्स है, how do the Japanese treat their guest. ठीक है, तो जो जापानीज होते हैं, गेस्ट मीन्स मेहमान, ट्रीट मतलब बर्ताव, ठीक है, हाउ मीन्स कैसे। तो जो जापानीज होते हैं वह अपने अतिथि का, अपने अतिथि के साथ किस तरह का व्यवहार, किस तरह का बर्ताव करते हैं या कैसे बर्ताव करते हैं। ठीक है, answer number six, question six. Question six का आंसर नंबर सिक्स क्या होगा? Japanese always welcome their guest and polite to them.
इसका मीनिंग क्या हुआ बच्चों? कि जापानीज जो होते हैं ऑलवेज वेलकम, हमेशा, ऑलवेज मीन्स हमेशा, वेलकम स्वागत करते हैं, देयर गेस्ट अपने अतिथि का, एंड पोलाइट और बहुत विनम्र होते हैं, टू देम उनके साथ बहुत विनम्र होते हैं और उनका बहुत स्वागत करते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन है बच्चों, how do they bear pain? Pain means दुख, तकलीफ, दर्द, बियर मीन्स सहन करना। तो ये बोल रहा है क्वेश्चन में how do they bear pain, वह तकलीफ को कैसे सहन करते हैं, किस तरह से सहन करते हैं। तो आंसर क्या होगा बच्चों सेवन का? They bear their pain with the smiling face. ठीक है, वे दे बियर देयर पेन, वे सहन करते हैं अपना दर्द, ठीक है, विद द स्माइलिंग फेस, मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ। वे अपना दर्द मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ फेस करते हैं, मतलब बियर करते हैं। ठीक है, answer number seven. Question number eight है, list some of the qualities which help the Japanese to grow brave and polite. ये कह रहा है लिस्ट मतलब लिस्ट बनाइए आप, सम ऑफ द क्वालिटीज, कुछ, सम मीन्स कुछ, क्वालिटीज मतलब विशेषता, कुछ उनकी विशेषताओं की क्वालिटी, जो उनकी क्वालिटी है उसका आप लिस्ट बनाइए, विच हेल्प द जापानीज, जो जापानीज को मदद करता है to grow brave and polite, मतलब वो जब बड़े होते हैं तो बहुत बहादुर होते हैं और विनम्र होते हैं, तो वो कौन-कौन सी क्वालिटीज होती हैं कि, अ, उनको ब्रेव बनाती हैं। तो उसके हम लोग आंसर क्या लिखेंगे बच्चों, आंसर नंबर एट। तो आंसर नंबर एट लिखेंगे, लिस्ट करेंगे क्वालिटीज को। दे आर सॉफ्ट स्पोकन, ठीक है, वह बहुत ही मृदु भाषा बोलते हैं, मतलब वो बहुत ही मीठा अच्छा बोलते हैं। दे नेवर शाउट, वह कभी भी चिल्लाते नहीं हैं। और स्पीक अलाउड, ना तो तेज आवाज में बात करते हैं। They are very polite to others, वे दूसरों के साथ विनम्र रहते हैं। एंड वेल मैनर्ड, और बहुत ही अच्छा व्यवहार उनका होता है। ठीक है, तो ये सारी क्वालिटीज हैं जो जापानीज को ग्रो करती हैं ब्रेव बनाने में और पोलाइट बनाने में। ठीक है,
तो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है B point two point one, answer the following questions briefly. मतलब निम्नलिखित क्वेश्चंस की आंसर जो है वह संक्षिप्त में यानी शॉर्ट में दीजिए। तो पहला क्वेश्चन है बच्चों, what, why is there no smoke in a Japanese house. ठीक है, मतलब जापानीज के जो घर होते हैं उनके घर में धुआँ, धुआँ क्यों नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग, इसका आंसर लिखेंगे They use stoves for cooking so smoke is not found in Japanese house ठीक है, वह जो है स्टोव पे खाना बनाते हैं, इसलिए उनके घरों में धुआँ नहीं होता है। मतलब वह लकड़ी जलाकर खाना नहीं बनाते, स्टोव पे खाना बनाते हैं, ठीक है। ये बी पॉइंट टू पॉइंट का आंसर नंबर वन। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, what do the Japanese boys and girls love. जो जापानीज लड़के होते हैं, लड़कियाँ होती हैं, वो किस चीज से मतलब वह प्यार करते हैं। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे हम लोग? The Japanese girls love to play with dolls. जो जापानीज लड़कियाँ होती हैं, जो लड़की लड़कियाँ होती हैं, वह गुड़ियों के साथ उन्हें खेलना पसंद है, गुड़ियों से खेलना उनको अच्छा लगता है। And boys love kite flying very much. और लड़कों को पतंग उड़ाना बहुत अच्छा लगता है, या लव मतलब वो लव करते हैं काइट फ्लाइंग को, ठीक है। काइट फ्लाइंग को उड़ाना उनको बहुत पसंद है। थर्ड क्वेश्चन है, what do the Japanese do on New Year's Day. जो जापानीज होते हैं, जापान के जो लोग होते हैं, वह नया साल का जो दिन होता है, जो नए साल का दिन होता है, उस दिन वह क्या करते हैं। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग? देखिए हम लोगों ने पढ़ा था लेसन में, ऑन न्यू ईयर्स डे मतलब नए, जो नए साल का जो दिन होता है उस दिन जापानीज, जापान के जो लोग होते हैं, विजिट देयर फ्रेंड्स, अपने दोस्तों से मिलने जाते हैं, मिलते हैं, and give presents to them, और उन्हें उपहार देते हैं। एट नाइट, रात में, दे लाइट देयर हाउसेस, वह अपने घरों को रोशनी से रोश, रोशन करते हैं। विथ पेपर लैंटर्न, जो पेपर के जो लैंटर्न होते, लालटेन जो होते हैं, उनसे वह अपने घरों को रोशनी करते हैं, लाइट जलाते हैं। एंड रिजॉइस ग्रेटली, और बहुत ही उत्साह से मनाते हैं। रिजॉइस मतलब आनंद, बहुत आनंद उत्साह से मनाते हैं। चौथा क्वेश्चन है बच्चों, what is a carp, why is it significant to a Japanese. तो कार्प क्या है और यह सिग्निफिकेंट मतलब जापानीज यानी जापान के लोगों के लिए क्यों सिग्निफिकेंट है, क्यों महत्व रखता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग? कार्प हम लोग ने पढ़ा था कि कार्प क्या है। कार्प एक प्रकार की मछली है। The carp is a very strong and brave fish. Carp जो है एक मछली है जो बहुत ही ताकतवर और ब्रेव मतलब बहादुर टाइप की फिश है, मछली है, प्रकार की मछली है। It is significant to Japanese, यह जापानीज के लिए महत्व रखता है बिकॉज, क्योंकि एवरी बॉय, हर लड़का इन जापान, जापान का हर लड़का hopes to grow up as, grow मतलब बड़ा होना, होप्स में आशा, वहाँ जापान के लड़कों से आशा की जाती है वहाँ के बच्चों से कि वह बड़े हों, ब्रेव एंड स्ट्रांग, वह बहादुर और ताकतवर बने, कैसे? कार्प के जैसे, ठीक है, उस मछली की तरह वो बहुत ही ताकतवर और बहादुर और स्ट्रांग बने, ठीक है, इसलिए वह उनको महत्व रखता है।
तो ये क्या कह रहा है? चौथा क्वेश्चन बच्चों, what is a carp? Carp क्या है? Why is it significant to a Japanese? यह जापानीज के लिए सिग्निफिकेंट मतलब उनके लिए यह कार्प जो है क्यों महत्व रखता है, ठीक है, क्यों महत्व रखता है। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग कि पहले कार्प क्या है। तो देखिए answer number 4, the carp is a very strong and brave fish. Carp जो है वह बहुत स्ट्रॉन्ग, ताकतवर एंड ब्रेव, बहादुर फिश है, एक प्रकार की मछली है। It is significant to Japanese, यह जापानीज को महत्व रखते हैं बिकॉज, क्योंकि एवरी बॉय, हर लड़का इन जापान, जापान में होप्स टू ग्रो अप, ये आशा की जाती है वहां के बच्चों से, वहां के लड़कों से कि टू ग्रो अप एज, कि वह बड़े हों, brave and strong as the carp, वह बड़े हों एक ताकतवर, एक स्ट्रांग, मजबूत और बहादुर व्यक्ति की तरह वह बने, बहादुर इंसान बने जैसा कि कार्प है, ठीक है। उनसे आशा की जाती है कि वह इसी प्रकार का, जैसे कार्प मछली बहुत बहादुर और शक्तिशाली और, अ, बहुत ताकतवर होती है, उसी प्रकार ये बॉयज जो है, लड़के जो है जापान की, वो बड़े हों, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पर हो गया question number two, B point two point one का चारों प्रश्न। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों। यहाँ पे देखिए बी पॉइंट टू पॉइंट टू, ठीक है, answer the following questions in detail. तो कह रहा है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन दिए गए इनकी उत्तर आप डिटेल में बताइए, मतलब विस्तार में बताइए, मतलब अच्छे से इसको आपको बताना है। पहला, दूसरा, तीसरा, चार क्वेश्चन है, ठीक है, और इधर दो क्वेश्चन है, पांच, छह। तो चलिए हम लोग इसको पहले करते हैं। What are various Japanese customs, ठीक है, कस्टम्स का मतलब होता है बच्चों रीति रिवाज, ठीक है। तो जापानीज के कौन कौन से रीति रिवाज हैं, ठीक है, आंसर हम लोग चलिए इसका करते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बी पॉइंट टू पॉइंट टू का आंसर नंबर 1। तो मैंने यहाँ कॉपी में लिखा है, आप इसको स्क्रीनशॉट जरूर लेकर आप कॉपी में इसको लिख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेकर आप इसको आंसर लिख सकते हैं। Answer number 1, Shintoism is the chief religion of the Japanese. जो शिंटोइज्म होता है वह मुख्य जो है उनका रिलीजन होता है किसका, जापानीज का मुख्य धर्म होता है उनका। That teaches them to love, जो उन्हें सिखाता है, टू लव ब्यूटीफुल थिंग्स, अच्छी अच्छी चीजों से प्यार करना, सुंदर चीजों से प्यार करना, and to honour the dead, और जो मृत हैं उनका आदर करना, ऑनर मतलब आदर करना, सम्मान करना। They celebrate two important festival, वे जो हैं दो मुख्य त्योहार मनाते हैं। कौन सेलिब्रेट मीन्स मनाना। वन फॉर द गर्ल्स, एक लड़कियों के लिए, which is feast of dolls, एक लड़कियों के लिए होता है जिसका नाम है फीस्ट ऑफ डॉल्स।
मतलब गुड़ियों की दावत, जहां हर गरीब लड़की, मतलब जो गरीब लड़की है उसको भी एक खिलौना गुड़िया के रूप में दिया जाता है और वो उससे खेलती है। एंड वन फॉर बॉयज, और दूसरा लड़कों के लिए, which is the feast of the carp, जो एक लड़कों के लिए त्योहार होता है जिसका नाम है फीस्ट ऑफ द कार्प। ठीक है, यानी कि फ्लाई, पतंग को उड़ाने की दावत होती है, जो हर बच्चा वहां का पतंग उड़ाता है और उसे मनाता है। तो यह उनका रीति रिवाज और यह धर्म होता है मनाने का। चलिए बच्चों, दूसरा Question है, how do the Japanese boys and girls enjoy themselves. ठीक है, तो जापान के जो लड़के लड़कियां होती हैं वह अपने आप को किस तरह से मनोरंजन करते हैं, किस तरह से अपना मनोरंजन करते हैं। ठीक है, एंजॉय, एंजॉय मीन्स मनोरंजन और आनंद उठाते हैं, देमसेल्व्स अपने आप। तो इसका भी आंसर बच्चों, जो मैक्सिमम Question के जो आंसर है वो फीस्ट ऑफ डॉल और फीस्ट ऑफ कार्प से ही रिलेटेड है। तो इसका आंसर लिखेंगे हम लोग, the Japanese girls enjoy themselves by playing with dolls. ठीक है, जापानीज जो गर्ल होती हैं वो अपने आप को मनोरंजन करती हैं बाय प्लेइंग विद डॉल्स, वो गुड़ियों के साथ खेलकर, which is celebrated as the festival feast of dolls. ठीक है, जो मनाया जाता है त्योहार के तरह, जिसे कहा जाता है feast of dolls. And the Japanese boys enjoy themselves by flying with kites, which is celebrated as festival the feast of carp. और जो लड़के होते हैं वह अपना मनोरंजन करते हैं फ्लाइंग विद काइट, पतंगों को उड़ाकर, विच इज सेलिब्रेटेड, जो मनाया जाता है एज फेस्टिवल, त्योहार के जैसा, the feast of the carp, जिसका नाम है फीस्ट ऑफ द कार्प, यानी मछलियों की तरह दिखने वाली, आ, मछलियों की तरह दिखने वाली पतंग की दावत। They also celebrate the New Year's Day with great fun. और ये जो लड़के लड़कियां होते हैं जापान की, वह मनाते हैं, क्या मनाते हैं बच्चों? न्यू ईयर्स डे, नए साल को वो मनाते हैं विद ग्रेट फन, बहुत ही ज्यादा उत्साह से, आ, मस्ती के साथ ये इस दिन को भी मनाते हैं। ठीक है, चलिए आंसर नंबर थ्री क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग? Question, describe the behaviour of the Japanese children. ठीक है, कह रहा है कि जो व्यवहार होता है जापानीज चिल्ड्रन, जापान के जो बच्चे होते हैं उनका जो व्यवहार होता है डिस्क्राइब, वह आप बताइए कि उनका व्यवहार कैसा होता है। तो इसका आंसर हम क्या लिखेंगे, देखिए बच्चों, answer number three, children in Japan are very clean and neatly dressed. जो बच्चे होते हैं जापान के बहुत ही साफ सुथरे होते हैं, मतलब बहुत साफ सफाई का ध्यान रखते हैं, साफ सुथरे होते हैं, एंड नीटली ड्रेस्ड, और वो जो कपड़े पहनते हैं, जो ड्रेसिंग होता है बहुत साफ होता है, बहुत साफ कपड़ा पहनते हैं। They never spit in the room, वे कभी, नेवर मतलब कभी भी, ठीक है, वे कभी भी स्पिट, स्पिट मीन्स थूकना, वह कभी भी कमरे में नहीं थूकते हैं। They are very polite with others, वह बहुत ही विनम्र होते हैं विद अदर्स, दूसरों के साथ। विद अदर्स का मतलब अदर्स मतलब दूसरों, दूसरों के साथ। They are very soft spoken, वह बहुत ही मृदुल भाषा बोलते हैं यानी मीठा बोलते हैं। दे नेवर शाउट, वह कभी चिल्लाते नहीं हैं और स्पीक अलाउड, ना तेज बोलते हैं। They never rude with others, वे दूसरों के साथ रूखा व्यवहार नहीं करते हैं। तो यह, अ, बच्चों के बारे में हुआ कि वहां जापानीज जो चिल्ड्रन होते हैं, वहां के बच्चे, उनका व्यवहार कैसा होता है। अब है Question नंबर 4 बच्चों, how can you say that the Japanese love the country. ठीक है, how can you say that the Japanese love their country. तो कह रहा है आप कैसे कह सकते हैं कि जापानीज जो होते हैं, जापान के जो लोग होते हैं, अपने देश से प्यार करते हैं। ठीक है, तो आंसर 4 क्या होगा बच्चों? आंसर 4 यहाँ पे देखिए, Japanese respect and love their country very much. जो जापान के लोग होते हैं वह रेस्पेक्ट करते हैं, सम्मान करते हैं, आदर करते हैं, एंड लव और प्यार करते हैं, देयर कंट्री अपने देश को, वेरी मच बहुत ज्यादा। They are ever ready to die for their country. They are ever ready मतलब एवर मतलब कभी भी, तो कभी भी वे तैयार रहते हैं, रेडी, एवर रेडी मतलब वो कभी भी तैयार रहते हैं to die for their country, अपने देश को मन, अपने देश पे मरने के लिए वो कभी भी तैयार रहते हैं। And that's why we can say, और इसलिए हम कह सकते हैं that the Japanese love their country, कि जापानीज अपने देश से बहुत प्यार करते हैं, क्योंकि जो अपने देश के लिए मर मिटने को तैयार होगा वह अपने देश से क्यों तैयार होगा, क्योंकि वह अपने देश से बहुत प्यार करता है। चलिए Question नंबर 5 है बच्चों, what is Shintoism, what does it teach. ठीक है, तो शिंटोइज्म किसको कहते हैं और वह क्या सिखाता है, टीच मतलब क्या सिखाता है। तो शिंटोइज्म को हम शिंतो धर्म कहते हैं हिंदी में। ठीक है, तो इसका हम लोग क्या आंसर लिखेंगे बच्चों, ये देखिए answer number 5, Shintoism is the chief religion of the Japanese. ठीक है, जो शिंतो धर्म जो होता है वह मुख्य धर्म होता है, रिलीजन होता है किसका, जापानीज का। इट टीचेस द जापानीज, यह जापानीज को सिखाता है टू लव, प्यार करना, ब्यूटीफुल थिंग्स, बहुत सुंदर चीजों से प्यार करना, and to honour the dead, और जो मृत हैं उनका आदर करना, ठीक है, उनका सम्मान करना, यह सिखाता है उनका धर्म शिंटोइज्म।
Question नंबर सिक्स है बच्चों, make a comparison between the lifestyle of an Indian and a Japanese. तो कह रहा है कंपैरिजन, कंपैरिजन का मतलब तुलना कीजिए, मेक अ कंपैरिजन तुलना कीजिए, बिटवीन दोनों के बीच, किसके किसके, लाइफस्टाइल कि मतलब लाइफस्टाइल मतलब उनका रहन सहन, एक इंडियन का और एक जापानीज का, मतलब किसी एक भारत के रहने वाले व्यक्ति का और एक जापान के रहने वाले व्यक्ति का हम को तुलना करना है। तो इसका आंसर हम क्या लिखेंगे? तो देखिए बच्चों इसका आंसर हम क्या लिखेंगे, ये सभी के लिए नहीं है आ, कि इंडियन ऐसे हैं, हमें बस एक तुलना करना है कि यहाँ के इंडियन के एक व्यक्ति का वहां के जापानीज के एक व्यक्ति से तुलना कर सकते हैं। An Indian can be seen spitting here and there very commonly, ठीक है, तो हम किसी भी आ, किसी को देख सकते हैं, ऐसा ये नहीं है कि सब लोग ऐसा करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन हाँ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक इंडियन जो है सीन मतलब देखा जा सकता है, स्पिटिंग मतलब थूकते हैं, हियर एंड देयर मतलब बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कहीं भी थूक देते हैं, और ये हमेशा हम ज्यादातर देखते हैं कि बहुत सारे लोग होते हैं जो कहीं भी थूक देते हैं। बट लेकिन this can't be expected by a Japanese, लेकिन जापान के लोग को कोई भी ऐसा व्यक्ति इस तरह का काम नहीं कर सकता, ठीक है। एक्सपेक्टेड मतलब ऐसा नहीं उससे एक्सपेक्ट किया जा सकता, आशा किया जा सकता कि कोई जापान का व्यक्ति ऐसा कहीं भी थूक दे, ऐसा नहीं कर सकता। An Indian can be rude with others but Japanese never rude with others. Indian में आप देख सकते हैं अगर किसी को गुस्सा आता है तो दूसरों से रूखा व्यवहार कर सकता है, लेकिन जो जापानीज होते हैं नेवर रूड विद अदर्स, वो दूसरों से कभी भी रूखा व्यवहार नहीं कर सकते। तो हमने यहाँ दो कंपैरिजन किया, दो तुलना की कि हम इंडियन को देख सकते हो कहीं भी इधर उधर थूक सकते हैं, लेकिन जापानीज ऐसा नहीं कर सकते हैं। और इंडियन जो है वह दूसरे के साथ रूखा व्यवहार कर सकते हैं, लेकिन जापानीज दूसरे के साथ रूखा व्यवहार कभी नहीं करते हैं, ठीक है।